गांव भोमपुरा में सांप की दहशत में एक परिवार कड़ी मशक्कत के बाद पाया सांप पर काबू। शहर के नजदीक भोमपुरा गांव में एक घर में सांप होने की सूचना मिलने के बाद परिवार दहशत में आ गया। कई घंटों के प्रयास के बाद सांप पर काबू पाया गया। जानकारी के अनुसार भोमपुरा में प्रभुदयाल सैनी के घर में सांप होने की सूचना मिलने के बाद परिवार दहशत में आ गया। सूचना मिलने के बाद आस पड़ोस के लोग भी मौके पर जमा हो गए। भोमपुरा के वार्ड नंबर छह में स्थित प्रभुदयाल सैनी के मकान में सांप की सूचना मिलने के बाद सांप को काबू करने के लिए कई जगह संपर्क भी किया गया। इसके बाद जखोड़ा के महेंद्र नाथ को सूचना देकर मौके पर बुलाया गया। जखोड़ा के महेंद्र नाथ ने काफी प्रयास के बाद सांप को कब्जे में लिया। इससे पहले सांप होने की सूचना के बाद परिवार व पड़ोसी लोग भय के साये में आ गए। मकान के मालिक प्रभुदयाल सैनी ने बताया कि आज सुबह सांप होने की सूचना मिली, जिसके बाद से ही परिवार डर के साये में था। सांप पर काबू पाने के बाद राहत की सांस ली है। तकनीकी कारणों से रुका सफाई कर्मचारियों का पेमेंट, कर्मचारियों ने नगरपालिका के आगे दिया धरना। नगरपालिका ईओ की समझाइश के बाद शांत हुआ मामला। तकनीकी कारणों से सफाई कर्मचारियों का पेमेंट रुक गया, जिसके बाद कर्मचारियों ने नगरपालिका के मेन गेट के आगे धरना दिया। हालांकि नगरपालिका ईओ जुबेर खान की ओर से समझाइश किए जाने के बाद मामला शांत हो गया। नगरपालिका ईओ जुबेर खान ने बताया कि सफाई कर्मचारियों का इसी माह का वेतन नहीं आया था, बाकी पिछले महीनों का कोई भी वेतन बाकी नहीं था। इस बार भी वेतन में देरी होने का कारण तकनीकी कारण रहा। नगरपालिका से वेतन जारी कर दिया गया, लेकिन जहां से उनकी सैलरी बैंक खाते में जमा होती है वहां पर तकनीकी परेशानी के चलते चार से पाँच दिन की देरी हुई है। उधर कर्मचारियों का आरोप था कि वेतन समय पर नहीं मिलने से उनके द्वारा लिए गए लोन की किस्त में दिक्कत आती है। साथ ही उन्होंने कहा कि नगरपालिका ने पहले भी दो से तीन तारीख का नाम लिया था, उसके बावजूद भी वेतन नहीं आया तो उन्होंने ये कदम उठाया है।
आंदोलन नहीं था उनका कोई तनख्वाह तनख्वाह को लेके जो है उनका कुछ इश्यू था, क्योंकि आमतौर पर जो सफाई कर्मचारी है उनकी तनख्वाह दो तीन तारीख या पाँच तारीख तक उनको मिल जाती है। इस बार उनको तनख्वाह उनके खाते में नहीं आई। इसके संबंध में एक दो दिन पहले भी उन्होंने बात की थी, तो उनको एक दो दिन का टाइम हमें दिया था, तो उस दौरान भी उनकी आई नहीं। तो वो जो है आज वहाँ पे एकत्रित हुए थे नगर पालिका में और वो उन्होंने उस संबंध में एक रोष प्रकट किया। तो मेरे द्वारा वहाँ पे मौके पे पहुँच के उनको प्रकरण की जानकारी दी गई कि जो उनकी जो तनख्वाह है वो नगर पालिका ने ट्रांसफ़र कर दी थी, लेकिन जो ट्रेजरी है वहाँ पे वो अमाउंट शो नहीं हो रहा था, तो उस वजह से वो उनके खाते में नहीं आई।
चेयरमैन ओम प्रकाश हजारीलाल सैनी मेमोरियल सेवा संस्थान chirawa की ओर से क्रिकेट प्रतियोगिता सीपीएल 2023 का हुआ शुभारंभ।
चेयरमैन ओम प्रकाश हजारीलाल सैनी मेमोरियल सेवा संस्थान chirawa की ओर से क्रिकेट प्रतियोगिता सीपीएल 2023 का शुभारंभ हुआ है। प्रतियोगिता का विधिवत शुभारंभ chirawa नगर पालिका उपाध्यक्ष अभय सिंह बडेसरा व समस्त पार्षदों की ओर से किया गया। इसमें शहर के गणमान्य जन भी मौजूद रहे। बता दें कि विजेता टीम को इक्कीस हजार रुपये तथा उप विजेता टीम को ग्यारह हजार रुपये का इनाम व ट्रॉफी दी जाएगी। मैन ऑफ the series में ग्यारह सौ रुपये, बेस्ट बैट्समैन को पाँच सौ इक्यावन रुपये तथा बेस्ट बॉलर को पाँच सौ इक्यावन रुपये का पुरस्कार दिया जाएगा। आयोजन chirawa कॉलेज खेल मैदान में किया जा रहा है। प्रतियोगिता में बत्तीस टीमें भाग ले रही हैं। साथ ही इस प्रतियोगिता के जरिए चेयरमैन हजारीलाल सैनी मेमोरियल सेवा संस्थान chirawa की ओर से दिवंगत पंकज सैनी, चेतन सैनी, भानु प्रताप सैनी, प्रदीप सैनी को श्रद्धांजलि दी गई। इन सभी की याद में ये प्रतियोगिता आयोजित की जा रही है। उद्घाटन मैच बख्तारपुरा व परमहंस क्रिकेट एकेडमी के बीच खेला गया। इसमें बख्तारपुरा की टीम ने पहले बल्लेबाजी करते हुए निर्धारित 10 ओवरों में इकहत्तर रन बनाए। जवाब में एकेडमी की टीम बावन रन ही बना सकी। मैन ऑफ the match Karamveer रहे। दूसरा मैच भी काफ़ी रोमांचक रहा और झांझोद की टीम ने जीत हासिल की। इस मैच में सलमान ने अच्छा प्रदर्शन करते हुए मैन ऑफ the match रहते हुए मैच में जीत दिला दी।
तो ये क्रिकेट प्रतियोगिता का आयोजन हो रहा है आयोजन क्या है पूरा?
ये आयोजन हमारे सव्य श्री हजारीलाल ओम प्रकाश मेमोरियल संस्थान की तरफ से ये सीपीएल 2023 क्रिकेट प्रतियोगिता chirawa कॉलेज ग्राउंड के अंदर आयोजित की जा रही है। यादगार को चिरस्थायी बनाने के लिए हम इनकी पुण्यतिथि के ऊपर विभिन्न तरह के सामाजिक सरोकारों को कार्य करते रहते हैं।
बदल रही है समाज की सोच, खत्म हो रही है बेटों व बेटियों में फर्क की सोच। पहले संतान बेटी होने पर मनाया गया जश्न, किया बेटी का वेलकम. शहर के नज़दीक शेखपुरा में एक ऐसी तस्वीर देखने को मिली है जो तस्वीर समाज की बदलती सोच को दर्शाती है। हुआ यूं कि शेखपुरा गांव में मनोज कुमार सैनी व उनकी पत्नी नीतू सैनी के पहले संतान बेटी हुई। बेटी होने पर घर पर बेटी के वेलकम का कार्यक्रम रखा गया और जैसे ही बेटे के जन्म पर जिस प्रकार खुशियां मनाई जाती है वैसे ही कार्यक्रम आयोजित कर जश्न मनाया गया। बेटी व बेटों में किसी प्रकार का फर्क नहीं हो, इसी संदेश के साथ परिवार के सभी सदस्यों ने समाज में एक अनोखी व जागृत करने वाली मिसाल पेश की है। वैसे ही jhunjhunu जिले में कुछ सालों पहले लिंग अनुपात में काफ़ी गिरावट दर्ज की गई थी। इसके बाद से ही समाज में एक ऐसी जागरूकता देखी जा रही है जिससे लगातार jhunjhunu जिला लिंग अनुपात के मामले में सुधार की ओर है। बेटी के जन्म पर पिता व माता के अलावा दादा शंकरलाल, दादी कौशल्या तथा समाज सेवी प्रभुदयाल सैनी ने भी समाज को बेटा व बेटियों में किसी प्रकार का फर्क नहीं करने का संदेश दिया है।
जा रहे हैं टावर बजाओ ये। ढोल फोड़ो।
फोड़ देंगे कहीं बेचारा।
हाँ।
सीख जाओ सब सीख जाओ।
chirawa में लगातार तीसरे दिन भी जारी है अतिक्रमण हटाओ अभियान। जहां हो रहा है सड़कों का निर्माण, वहां फिलहाल नहीं चलेगा अभियान। शहर में अतिक्रमण हटाओ अभियान की फिर से शुरुआत होने के बाद लगातार तीसरे दिन अतिक्रमण अभियान जारी है। अभियान के दूसरे चरण की शुरुआत धाबाई जी के टेकड़े से की गई थी। अब अभियान शहर के मुख्य बाजार तक पहुंच गया है। अभियान को लेकर नगरपालिका ईओ जुबेर खान ने बताया कि 10 दिवसीय chirawa महोत्सव के दौरान अभियान को रोका गया था। अब फिर से अभियान की शुरुआत होने के बाद लगातार अभियान जारी है। ईओ ने बताया कि जिन भी स्थानों पर सड़कों का निर्माण हो रहा है वहां पर फिलहाल अतिक्रमण अभियान नहीं चलाया जाएगा। इसके अलावा हर जगह अतिक्रमण अभियान चलेगा। अभियान को लेकर ईओ ने व्यापारियों से भी सहयोग करने की अपील की है तथा फिर से हटाए गए अतिक्रमण को नहीं करने की भी अपील की गई है।
सर, अतिक्रमण अभियान का दूसरा चरण भी शुरू हो चुका है। अतिक्रमण अभियान कहाँ कहाँ चल रहा है दूसरे चरण में?
पूर्व में हमने surajgarh रोड कबूतरखाना से surajgarh मोड़ तक अभियान कंप्लीट किया था। उसके बाद में हमने पुलिस चौकी से लेके कबूतरखाना तक स्थायी अस्थायी अतिक्रमण हटाने की कार्रवाई की थी। उसके बाद में chirawa महोत्सव का आयोजन हो रहा था, तो उस दौरान अतिक्रमण की कार्रवाई जो है स्टाफ और संसाधनों के व्यस्त रहने के चलते एक बार होल्ड की गई थी। अब पुनः उसको जो है कबूतरखाना से लेके जो कल्याण जी मंदिर होते हुए टेकड़े तक जो है वहाँ तक अभियान जो है अभी वर्तमान में चल रहा है और वो कंप्लीट होने के बाद हम देखेंगे जहाँ पे भी मुख्य मार्गों में सड़कों का निर्माण नहीं हो रहा है तो वहाँ पे हम कार्रवाई करेंगे अतिक्रमण वाली। और जहाँ पे अभी क्योंकि मुख्य मुख्य मार्गों में सड़कों का कार्य चल रहा है उस वजह से एक बार उन जगहों पे एक बार अभियान नहीं चलाया जाएगा।
सिविल लाइंस जयपुर आवास पर परिवहन मंत्री से क्षेत्र के कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने की मुलाकात, समस्याओं से करवाया अवगत। सिविल लाइन जयपुर आवास पर कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने परिवहन मंत्री बृजेंद्र सिंह ओला से मुलाकात की। इस दौरान कांग्रेस ब्लॉक अध्यक्ष सुमेर सिंह महला, पूर्व सरपंच चनाना गुरदयाल धीवा, महेंद्र सिंह महला चिड़ासन, दुलीचंद ढाका, राजवीर धीवा, इंदर सिंह ढाका सहित अन्य कांग्रेस कार्यकर्ताओं ने परिवहन मंत्री से मुलाकात की तथा क्षेत्र की समस्याओं से अवगत करवाया।
पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का शहादत दिवस मनाया। जिले में किसान स्मारक बनाने की उठी मांग। पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री, चौधरी चरण सिंह जैसे महापुरुषों की याद में किसान स्मारक स्थापित करने की मांग उठी है। jhunjhunu के नवलगढ़ पंचायत समिति में देश के दूसरे प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का शहादत दिवस मनाया गया। पंचायत समिति प्रधान दिनेश सुंडा की अगुवाई में मनाए गए इस शहादत दिवस पर किसानों और क्षेत्र के लोगों ने पूर्व प्रधानमंत्री शास्त्री को पुष्पांजलि अर्पित की। इस मौके पर बोलते हुए सुंडा ने कहा कि पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री का जीवन प्रेरणादायी है।
आज की सरकारें जनप्रतिनिधि उनके आदर्शों को अपनाकर देश व समाज को नई दिशा और ऊंचाइयाँ प्रदान कर सकते हैं। उन्होंने कहा कि हमारे द्वारा जिला प्रशासन व राज्य सरकार से मांग की जाती है कि हमारे महापुरुषों की याद में एक किसान स्मारक jhunjhunu जिले में स्थापित हो।
देश के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री जी की शहादत दिवस के रूप में पंचायत समिति परिवार मना रहा है और देश के सच्चे सेवक के रूप में इन्होंने जो काम किया है और देश की जो भावना समझते हुए उन्होंने जय जवान जय किसान का जो नारा दिया वो वास्तव में बहुत ही सार्थक था उस समय के हिसाब से। और आ, मैं तो ये कहना चाहता हूँ कि आज के जो भी जनप्रतिनिधि हैं या कर्मचारीगण हैं, अधिकारीगण हैं, अगर इनके इस नारे की जो ध्यान में रखते हुए काम करें तो निश्चित तौर पे देश का भला हो सकता है, क्योंकि जवान तो सीमाओं पे रक्षा करता है और उन्हीं के परिवार के जन जो किसान हैं वो पूरे देश को, इन्हीं विश्व को अन्न उत्पादन में एक महत्वपूर्ण भूमिका निभाते हैं। तो इस विचारधारा के साथ अगर सारे जनप्रतिनिधि काम करने लग जाएं तो मेरा ये मानना है कि आने वाले समय में भारत देश बहुत अच्छी तरक्की करेगा। और इन्होंने अपने समय में प्रधानमंत्री रहते जो जो नवाचार किए, जिसकी वजह से आज ये हरित क्रांति, ये सारी चीज़ें आई, ये हमारे लिए बहुत ही अनूठी हैं। और मैं तो एक बार फिर, क्योंकि नवलगढ़ पंचायत समिति परिवार की तरफ से सभी को यही कहना चाहूँगा कि इनसे प्रेरणा लें, इनकी जीवनी पढ़ें और इनके जो संस्कार हैं, इनके विचार हैं, उनको आत्मसात करें ताकि हमारे क्षेत्र का और प्रदेश का अधिक से अधिक भला हो सके।
बुढ़ानिया गांव में हुआ देवसेना के प्रदेश सचिव धर्मपाल गुर्जर का स्वागत। chirawa के निकट बुढ़ानिया गांव में देवसेना के प्रदेश सचिव धर्मपाल गुर्जर का स्वागत कार्यक्रम पूर्व सरपंच नागरमल की अध्यक्षता में हुआ। नव वर्ष स्नेह मिलन व स्वागत समारोह के दौरान प्रदेश सचिव का माल्यार्पण व साफा उड़ाकर स्वागत किया गया। इस मौके पर प्रदेश सचिव ने कहा कि ग्रामीणों की ओर से किए गए सम्मान को वो हमेशा याद रखेंगे। इस मौके पर सागर नून, गोरू राम, रामजी लाल रावत, पहलवान होशियार गुज्जर, विजेंद्र रावत, गुरुदयाल नून, डॉक्टर अमर सिंह पुजारी, हवा सिंह, भक्त रतन, गजराज रावत, कालू राम नून, मदन नून, राम सिंह मनीराम, कुलडा राम झाझड़िया, जयपाल स्वामी, सरदारा राम, महेंद्र नायक, धर्मपाल राम प्रसाद झाझड़िया, राम सिंह, गुरुदयाल, बालूराम रावत, महेश रावत, मनेश टेलर, कृष्ण इस्माइलपुर, सुशील बढ़ाना आदि कई मौजूद रहे। सांवलोद की सरकारी स्कूल में बच्चों को किया जागरूक, खाने व पीने के पानी को व्यर्थ न करने की अपील, दिलाई शपथ। सांवलोद गांव में सरकारी स्कूल के बच्चों को खाने और पीने के पानी को व्यर्थ न करने की अपील के साथ शपथ दिलाई गई। chirawa शहर की चौधरी चरण सिंह सेवा समिति की ओर से पिछले लंबे समय से एक मुहिम चला रखी है, जिसके तहत खाने व पीने के पानी को व्यर्थ न करने की अपील के साथ लोगों के बीच में जाकर शपथ दिलाई जाती है। समिति के डॉक्टर महेंद्र नेहरा ने बताया कि समिति की इस मुहिम में अब लोगों का जुड़ना भी शुरू हो चुका है तथा लोग भी जागरूक होने लगे हैं। इसी जागरूकता कार्यक्रम के तहत राजकीय बालिका उच्च माध्यमिक विद्यालय सांवलोद में आयोजित वार्षिक समारोह में उतना ही ले थाली में जितना खा सके, व्यर्थ न जाए थाली में के संदेश के साथ शिक्षकों, बच्चों व अभिभावकों को शपथ दिलाई गई।
परिवार को में अपनाएंगे और समाज में अपनाएंगे। वो निवेदन है कि आप सभी देखते हैं घर पे भी और विवाह शादियों।
एबीवीपी ने चलाया पोस्टर कार्ड अभियान। अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद jhunjhunu द्वारा श्री राधेश्याम आर राजकीय महाविद्यालय में पोस्ट कार्ड अभियान चलाया गया। नगर मंत्री पंकज तंवर ने बताया कि महाविद्यालय में एमकॉम और उर्दू विषय आज तक शुरू नहीं हुआ है, जिसको लेकर आज महाविद्यालय में पोस्ट कार्ड अभियान शुरू किया गया, जिसमें सैकड़ों छात्र छात्राओं ने भाग लिया और अपनी समस्याओं को अवगत करवाने के लिए मुख्यमंत्री व उच्च शिक्षा मंत्री के नाम छात्र छात्राओं ने पोस्ट कार्ड लिखे। विद्यार्थी परिषद की मांग है कि राजकीय महाविद्यालय में जल्द से जल्द एमकॉम और उर्दू विषय को शुरू किया जाए और आने वाले बजट में विद्यार्थी परिषद की इन मांगों पर गौर नहीं किया जाता है तो विद्यार्थी परिषद बड़ा आंदोलन करेगा, जिसकी जिम्मेदारी सरकार की होगी। इस मौके पर पीयूष शर्मा, ललित सैनी, सोनू निर्मल, कल्पना, रुचि गोठवाल, खुशी शेखावत, गगन सैनी, प्रवीण रोहिला, प्रदीप गुज्जर व अन्य कार्यकर्ता मौजूद रहे।
आज अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषद द्वारा श्री राधेश्याम are Morarka college में पोस्ट कार्ड अभियान चलाया गया, जिसमें मुख्य मांगों में एम कॉम, उर्दू विषय और कला और विज्ञान की सीटें बढ़ाने हेतु मुख्य मांगें उठाई गई। दो दिन यह मांगे और दो दिन और पोस्ट कार्ड अभियान चलाया जाए, उसके बाद यह सभी शिक्षा मंत्री को सौंपा जाएगा।